अनंत नाग की आतंकी मुठ भेड में सेना के दो सैनिक शहीद हुए साथ ही जम्मू कश्मीर के एक अधिकारी की भी शहादत हुई जो सेना के शहीद के परिवार कह रहे हैं वो सुन लीजेगा तो कलेजा काप जाएगा मेजर आशीश की माँ जिनके आशु सुख चुके है उनका कहना है कि उन्हों तो बेटे को पाल पोस कर इस देश को समर्पित कर दिया था उसने कुर्बानी दे दी लेकिन वो आगे कहती हैं कि अगर सरकार में बुलेट प्रूफ जैकेट दिये होते तो आज सिर्फ मेजर आशीश ही नहीं बहुत से और बेटे बच जाते मेजर आशीश अपनी धाई साल की बेटी के पास कभी नहीं लोटेंगे जम्मू कश्मीर के अधिकारी हुमायु भट अपने 29 दिन के बच्चे का दुबारा से मूँ नहीं देख पाएंगे जब उनके पिता ने उनको सलूट करके विदाई दी तो हर आख नम थी लेकिन ऐसे में देश का मुखिया देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कहां थे और क्या कर रहे थे नरेंद्र मोदी भाजपा के हेटक्वाटर में G20 का जश्न मना रहे थे और उसके बाद वो मद्यप्रदेश में प्रचार कर रहे थे इस देश के प्रधान मंत्री ने इन सर्वोच बलिदानों के लिए एक शब्द समवेदना का सम्मान का श्रधानजली का एक शब्द नहीं कहा वो मोदी जी जो सोशल मीडिया पर कभी रशन में कभी फ्रेंच में कभी स्पैनिश में लिखते हैं वो मोदी जी जिनको एक क्रिकेटर की उंगली तूट जाने पर उसके प्रथी अपनी समवेदना व्यक्त करते हैं उन्होंने इन जाबाजों की शहादत पर एक शब्द नहीं कहा और अभी एक पैटर्न बन चुका है जाबाज शहीद होते हैं वो बलिदान देते हैं और देश का प्रधानमंत्री मौन रहता है 11 अक्टूबर 2021 को पुंच में पाच जाबाजों की शहादत हुई मोदी जी ने एक शब्द नहीं कहा 16 अक्टूबर 2021 को पुंच में चार और जाबाजों की शहादत हुई मोदी जी कुछ नहीं बोले 5 अगस्त 2022 को रजोरी में 5 जाबाजों की शहादत हुई मोदी जी कुछ नहीं बोले 20 अपरेल 2023 को पुंच में 5 जाबाजों की शहादत हुई मोदी जी मौन रहे 5 मई 2023 को रजोरी में 5 और जाबाजों की शहादत हुई मोदी जी ने एक शब नहीं बोला पाँच अगस्त को कुलगाम में तीन जावाजों ने अपने प्राणों की आहूती दी मोदी जी कुछ नहीं बोले 19 अगस्त 2023 को ट्रक पलट जाने से 9 सैनिक वीरगती को प्राप्त हो गए मोदी जी ने एक शब नहीं बोला और 13 सितंबर को सेना के अधिकारी आतंकी मुठ भेड में शहीद हो गए मोदी जी ने एक शब्द सांत्वना का सम्मान का शद्धान जली का समवेदना का उनके परिवारों के लिए भी नहीं का इसे धर्म निभा रहे हैं आप देश के पृधान मंत्री होने का जाबाजों की शहादत पर जो शद्धान जली का एक शब्द न बोले जाबाजों की शहादत पर जो उनके परिवार के प्रतिस सम्वेदना न व्यक्त करे उस व्यक्ती से क्या अशा की जा सकती है लालत है